नमस्कार, BYJU'S exam prep IAS Hindi में आपका स्वागत है। प्रस्तुत है the बिग news. Big news के तहत आज सबसे पहले हम आज के टॉपिक को देख लेते हैं, जिसमें हम बात करने जा रहे हैं one nation one police uniform के विचार पर। हाल ही में राज्य के गृह मंत्रियों और शीर्ष पुलिस अधिकारियों के पहले चिंतन शिविर यानी ब्रेन स्टॉर्मिंग सेशन को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री जी के द्वारा भारतीय पुलिस बलों के लिए एक राष्ट्र एक वर्दी यानी One Nation One Uniform के विचार को प्रस्तुत किया गया। प्रधानमंत्री जी के अनुसार पुलिस के लिए One Nation One Uniform अभी सिर्फ एक विचार ही है। यह हो सकता है कि अगले पांच साल में, पचास साल में या सौ सालों में पूरा हो। हालांकि सभी राज्यों को इस पर विचार करना चाहिए, क्योंकि प्रधानमंत्री जी का ये मानना है कि इससे देश भर में पुलिस की पहचान समान होगी। प्रधानमंत्री जी का One Nation One Uniform का यह विचार देश भर में नीतियों का एक समान सेट प्रस्तुत करने के उनके व्यापक प्रयास के अनुरूप है। जैसे कि अगस्त 2019 में रसायन और उर्वरक मंत्रालय ने घोषणा की कि उनके मंत्रालय के द्वारा एक राष्ट्र एक उर्वरक यानी One Nation One फर्टिलाइजर योजना लागू की गई है। इससे पहले भारत सरकार ने 2019 में ही One Nation One ration card की योजना को भी शुरू किया था। इसके अलावा आपको ध्यान रखना है कि प्रधानमंत्री जी ने बार-बार One Nation One इलेक्शन यानी एक राष्ट्र एक चुनाव को लागू करने के साथ ही सभी चुनावों के लिए एक ही मतदाता सूची अपनाने का भी सुझाव दिया है। समय-समय पर One Nation One mobility card, One Nation One grid और One Nation One sign language आदि की भी वकालत की जाती रही है। प्रधानमंत्री जी के अनुसार One Nation One Uniform हमारे देश के लिए एक महत्वपूर्ण मुद्दा है। जिस तरीके से भारत में लाल और काले पोस्ट बॉक्स को आसानी से पहचान लिया जाता है, उसी तरीके से पूरे देश में पुलिस की वर्दी भी समान रूप से पहचानी जानी चाहिए। अब इस पृष्ठभूमि में यदि हम पुलिस के विषय को संवैधानिक दृष्टिकोण से देखने का प्रयास करें तो आप ये ध्यान रखेंगे कि भारतीय संविधान पुलिस बलों को राज्य सरकारों के क्षेत्राधिकार में रखता है और प्रत्येक राज्य का अपना पुलिस बल है। इसके तहत पब्लिक ऑर्डर यानी सार्वजनिक व्यवस्था और पुलिस दोनों को ही संविधान की सातवीं अनुसूची की दूसरी सूची यानी राज्य सूची में रखा गया है, जो संघ और राज्यों के बीच शक्तियों के विभाजन से संबंधित है।
इन परिस्थितियों में कई विशेषज्ञों का ये मानना है कि यह स्पष्ट नहीं है कि अगर सरकार इसे गंभीरता से ले रही है तो पीएम के सुझाव को किस प्रकार से लागू किया जाएगा। हालांकि भारत में पुलिसकर्मी सामान्य रूप से खाकी रंग से संबंधित होते हैं, यद्यपि अलग-अलग क्षेत्रों में उनकी अलग-अलग प्रकार की वर्दी को भी देखा जाता है। क्योंकि इसके संदर्भ में राज्य सरकारें ही अपने पुलिस की वर्दी को तय कर सकती हैं, इससे कई बार पुलिस की आधिकारिक पोशाक यानी वर्दी में विसंगतियां देखी जाती हैं। जैसे कि Kolkata की पुलिस सफेद वर्दी पहनती है, पुदुचेरी पुलिस के सिपाही अपनी खाकी वर्दी के साथ चमकदार लाल टोपी पहनते हैं और दिल्ली ट्रैफिक पुलिस सफेद और नीले रंग की वर्दी में दिखाई देती है। विशेषज्ञों का ये मानना है कि पूरे देश में एक सिंगल यूनिफॉर्म का विचार लॉ एनफोर्समेंट एजेंसियों को एक समान पहचान देगा, क्योंकि नागरिक देश में कहीं भी पुलिस की पहचान कर सकेंगे। यह आगे चलकर पुलिस के कार्यों में गुणवत्ता को भी ला सकता है। हालांकि हमें यह भी ध्यान रखना होगा कि केवल सिंगल यूनिफॉर्म भर से पुलिस की गुणवत्ता सुनिश्चित नहीं की जा सकती। यदि हमें लॉ एनफोर्समेंट एजेंसियों यानी कानून प्रवर्तन एजेंसियों को और बेहतर बनाना है और उनमें बेहतर दक्षता, बेहतर परिणाम और आम आदमी की बेहतर सुरक्षा सुनिश्चित करनी है, तो इसके लिए पुलिस, खुफिया एजेंसियों और आम आदमी को एक दूसरे के साथ सहयोग करना चाहिए। इसके अलावा वर्तमान में फेक न्यूज एक बहुत बड़े आंतरिक सुरक्षा के खतरे के रूप में उभर रहा है। फेक न्यूज के बढ़ते दुष्प्रभावों की पृष्ठभूमि में फेक न्यूज की फैक्ट चेकिंग भी जरूरी है और इसमें टेक्नोलॉजी बड़ी भूमिका निभा सकती है। इसके अतिरिक्त हमें देश के युवाओं को गुमराह होने से बचाने के लिए नक्सलवाद के हर रूप को भी हराना होगा, चाहे वह बंदूक से निकला नक्सलवाद हो या कलम का नक्सलवाद। हमें भारत में पर्यटन की असीम संभावनाओं को देखते हुए पर्यटन से संबंधित पुलिसिंग के लिए भी विशेष क्षमताओं को विकसित करने की आवश्यकता है, ताकि भारत को पर्यटन का एक बेहतर स्थल बनाया जा सके। इस प्रकार यदि हम इन उपायों को लागू करने का प्रयास करते हैं तो निश्चित ही भारत में हम वन यूनिफॉर्म के साथ एक बेहतर पुलिसिंग को भी सुनिश्चित कर सकते हैं। BYJU'S एग्जाम प्रेप के आज के अंक में फिलहाल इतना ही। धन्यवाद।